सच में आपको यकीन नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ दूध से ये मैंने मिठाई बना करके तैयार की है और ये इतनी स्वादिष्ट लगती है ना खाने में, मुंह में रखते के साथ ही एकदम घुल सी जाती है, एकदम प्योर, सिर्फ और सिर्फ दूध से बनाएंगे, ना कोई मिल्क पाउडर और ना ही कोई आर्टिफिशियल फ्लेवर, फिर भी जो इसका स्वाद है ना एकदम नेक्स्ट लेवल का आएगा। और आपको देख करके कैसा लग रहा है मुझे ज़रूर से बताइएगा। और ये बहुत ही आसान है, जैसा कि मैं हर वीडियो में बोलती हूँ, लेकिन फिर भी सच में ये बहुत आसान है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे ना कि एक पतीले में दूध ले लेंगे। तो इस मिठाई को बनाने के लिए मैं टोटल यहाँ पर ढाई लीटर दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ। फुल फैट दूध ले रही हूँ मैं। आप कोशिश कीजिएगा फुल फैट ही लेने की, इससे मिठाई बहुत ही बढ़िया बनती है। तो मैं यहाँ पर पतीले में सिर्फ डेढ़ लीटर ही दूध डाल रही हूँ, जिसे कि हमें यहाँ पर उबालना है। और साथ ही मैंने एक चुटकी केसर ली है और इसे मैं थोड़ा सा क्रश कर ले रही हूँ, ताकि हम जब इसमें दूध डालेंगे ना इसमें बहुत ही बढ़िया कलर आएगा। तो ये बहुत ही बढ़िया ट्रिक है। वैसे मार्केट में केसर वगैरह कुछ भी यूज़ नहीं करते हैं, वो कलर डाल देते हैं, लेकिन आप घर में बना रहे हैं ना तो केसर ही ऐड कीजिएगा। अगर केसर नहीं हो तो स्किप कर दीजिएगा। और सिर्फ केसर में ना हम तीन चार बूंद दूध डालेंगे, उससे ज़्यादा नहीं, नहीं तो फिर इसमें अच्छा सा कलर नहीं आएगा। इसे रखते हैं अभी साइड में। और जो दूध है ना उसे हम बीच-बीच में चलाते रहेंगे, नहीं तो तले से चिपक जाएगा। तो दूध को हमें यहाँ पर फाड़ना है, मतलब छेना बनाना है। तो इसके लिए मैं यहाँ पर दो टेबल स्पून विनेगर ले रही हूँ और इसी के साथ मैं यहाँ पर दो टेबल स्पून पानी डाल रही हूँ। आप चाहे यहाँ पर विनेगर की जगह पे नींबू के रस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आज मेरे पास नींबू नहीं था तो मैं यहाँ पर विनेगर से ही फाड़ रही हूँ दूध को। और जैसे ही दूध में एकदम अच्छा सा उबाल आ जाएगा ना तो हम क्या करेंगे ना, फ्लेम को ऑफ कर देंगे और जो हमने विनेगर वाला पानी बना करके तैयार किया था ना वो हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें ऐड करेंगे। एक बार में पूरा मत ऐड कीजिएगा, लेकिन हाँ ध्यान से फ्लेम को ऑफ करके ही हमें यहाँ पर छेना बनाना है, जिससे कि छेना बहुत ही बढ़िया एकदम सॉफ्ट बन करके तैयार होगा, क्योंकि हम इसके बनाने वाले हैं malai laddoo. और अगर आप चाहें ना तो इस छेने की जगह पे आप डायरेक्ट पनीर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं इस मिठाई में। लेकिन घर में छेना बनाने से क्या होता है ना, मिठाई की जो सॉफ्टनेस है, उसका स्वीटनेस है, वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आता है। तो आप कोशिश कीजिएगा घर में ही छेना बनाने की। तो देखिए यहाँ पर जो दूध है ना वो अच्छे से मतलब फट गया है, छेना अलग हो गया है और पानी भी यहाँ पर हल्का ग्रीनिश जैसा कलर दिखने लगा है। तो हम तुरंत ही छेने को पानी से अलग कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर मसलिन का कपड़ा यूज़ किया है, आप चाहें तो कोई रुमाल में भी इसे छान सकते हैं। और जैसे ही आप एक बार इसे छान लेना, आप यहाँ पर साफ पानी से इसे एक दो बार धो लें ताकि जो भी इसमें विनेगर का खट्टापन हो ना वो निकल जाए। तो देख सकते हैं यहाँ पर एकदम सॉफ्ट छेना हमारा बन करके तैयार हुआ है। और अभी ये काफ़ी गर्म है, तो हम क्या करेंगे, अभी इसे ऐसे ही कपड़े में छोड़ देंगे ताकि इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी हो ना वो धीरे-धीरे निकल जाए। हमें इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं चाहिए ज़्यादा। तो इसे रखते हैं अभी साइड में और चढ़ाते हैं एक और कढ़ाई और इसमें अब हम ऐड करेंगे बाकी का दूध। तो यहाँ पर दूध ऐड करने से पहले थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे कढ़ाई में, ताकि जो दूध है ना वो तले से लगे नहीं।
अब जो डेढ़ लीटर दूध था ना, उसका तो हमने छेना बना करके तैयार कर लिया है और अब जो बचा हुआ एक लीटर दूध है ना, उसका अब हमें यहाँ पर रबड़ी बना करके तैयार करना है। तो इसे आप एकदम हाई फ्लेम पे सुखाएँ ताकि जो हमारी malai laddoo है ना, एकदम वाइट कलर में बन करके तैयार हो। तो इसे सुखाने में आपको थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आपको इसे कंटिन्यूअसली चलाते रहना है। अगर आपको कोई और काम है किचन में तो आप वो कर लें, इसे आप सिर्फ बीच-बीच में एक बार घुमाते रहें करछी, ताकि जो दूध है ना वो तले से नहीं लगे और साइड से भी है ना आप यहाँ पर दूध को हटाते जाएं। और हाँ, अगर आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगती है ना तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। बाद में आप लोग भूल जाते हैं, लाइक नहीं करते हैं। और आप लोग इस रक्षाबंधन कौन सी मिठाई बनाने वाले हैं मुझे ज़रूर से बताइएगा। अब ये जो हमने छेने को रखा था ना, इसे हम निचोड़ करके जो भी एक्स्ट्रा पानी है ना वो निकाल लेंगे। एकदम से सारा पानी नहीं निकालना है, लेकिन थोड़ा सा दबा करके जितना पानी निकले आप यहाँ पर इसे निकाल लें। और इसे अब हम ले लेंगे यहाँ पर एक बड़ी सी थाली में और यहाँ पर थोड़ा सा इसे क्रम्बल कर देंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक दो चम्मच दूध की मलाई। जो दूध के ऊपर छाली जम जाती है ना, वही मैं यहाँ पर एक टेबल स्पून भर के ले रही हूँ, क्योंकि malai laddoo है ना तो इसमें मलाई होना बहुत ज़रूरी है, तभी जो टेस्ट है ना अच्छा आता है। वैसे अगर आपके पास नहीं हो ना तो स्किप भी कर सकते हैं, उसके बिना भी बनाई जा सकती है, ऐसी कोई बात नहीं है। अब मैंने यहाँ पर ले लिया एक पोटैटो मैशर और उससे अब हमें क्या करना है ना, जो छेना है ना और दूध की मलाई उसे मिक्स करते हुए अच्छे से एकदम सॉफ्ट करना है, ताकि इसमें जो भी मोटे बड़े टुकड़े हों ना वो अच्छे से एकदम फाइन हो जाए। वैसे आप चाहें ना तो इसी स्टेज पे आप यहाँ पर पनीर का इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें मलाई ऐड करके। लेकिन अगर आप पनीर का इस्तेमाल कर रहे हैं ना तो थोड़ी सी दूध की मलाई ज़्यादा लीजिएगा, तकरीबन चार टेबल स्पून के करीब, तभी जो ये malai laddoo है ना बहुत ही बढ़िया नरम बन करके तैयार होगा। और ये दूध देख सकते हैं यहाँ पर सुखाते सुखाते कितना कम हो गया है ना, लगभग अभी ये एक कप के करीब बचा होगा और हमने चार कप लिया था, मतलब एक लीटर दूध लिया था। और अब हमें क्या करना है ना, इसी स्टेज पे फ्लेम को एकदम लो पे कर देना है और जो छेना और मलाई हमने मिक्स करके रखी थी ना वो इसमें ऐड कर देंगे। और अब इसी के साथ हम इसमें मीठा करने के लिए ऐड कर देंगे आधा कप चीनी। इससे ज़्यादा चीनी बिल्कुल भी मत इस्तेमाल कीजिएगा, इतना चीनी काफ़ी रहेगा। लेकिन हाँ, अगर आपको और कम मीठा बनाना है तो आप और कम चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चीनी की जगह पे चाहें तो गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे जो malai laddoo है ना थोड़ी सी ब्राउन कलर की बनेगी। वापस से यहाँ पर एक बार और फ्लेम को हाई पे कर देंगे और इसे कंटिन्यूअसली मिक्स करते जाएंगे। जैसे जैसे यहाँ पर ये गाढ़ा होगा ना, इससे थोड़े से छींटे बाहर उड़ने लगेंगे, तो आप यहाँ पर ध्यान से इसे मिक्स कीजिएगा। और आप देख सकते हैं ये ऑलमोस्ट ड्राई हो गया है, इसमें पानी अभी बहुत हल्का बचा हुआ है। तो अब हमें क्या करना है ना, इसी स्टेज में फ्लेम को ऑफ कर देना है। इससे ज़्यादा अब हमें यहाँ पर इसे नहीं सुखाना है। बहुत ज़्यादा अगर आप इसे ड्राई कर देंगे ना तो खोआ बन करके तैयार हो जाएगा, लेकिन हमें यहाँ पर इसकी malai laddoo बना करके तैयार करनी है। थोड़ी गीली गीली रहती है ना तो एकदम सॉफ्ट लगेगी। हाफ टी स्पून के करीब मैंने इसमें हरी इलायची का पाउडर ऐड किया है। और अब हमें क्या करना है ना, इसे पूरा अच्छे से ठंडा करना है।
और ये जो malai laddoo है ना, बिगड़ने के कोई चांसेस नहीं है, जैसे भी बनेंगे बहुत बढ़िया बनेंगे, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है खाने में। थोड़ा इसे ठंडा कर लेंगे ताकि हम इसे लड्डू बना सकें। तो मैंने यहाँ पर इसे ऐसे ही कढ़ाई में फैला करके 10-15 मिनट तक के लिए छोड़ दिया था और आप देख सकते हैं ये थोड़ी सी ड्राई हो गई है और आराम से हम इसमें काम कर सकते हैं। वैसे आप चाहें ना तो इससे बर्फ़ी भी बना सकते हैं। डायरेक्टली आप सारा मतलब ये मावा का मिक्सर है ना, उसे आप किसी भी प्लेट में, ट्रे में डाल दें, फिर आप उसके स्क्वायर पीसेस कट कर लें। तो वैसे भी आप यहाँ पर बना करके तैयार कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर लड्डू ही बना रही हूँ। आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा नरम लग रही है देखने में। और जब भी फेस्टिवल होता है ना, मार्केट में बहुत ही मिलावट वाली मिठाई आने लगती है, तो आप इस तरीके से घर में बनाइएगा, एकदम प्योर मिठाई बन करके तैयार होगी। एक दो चीज़ ही हमने यूज़ की है, सिर्फ और सिर्फ दूध और चीनी, तो जो कि हर जगह पे अवेलेबल होती है बहुत ही आसानी से। तो आप बना करके देखिएगा, बहुत ही सस्ते में भी बनता है। मतलब कॉम्पिटिटिवली अगर मार्केट से आप खरीदेंगे ना तो ये हज़ार रुपये के जी तो ज़रूर ही मिलेगा, लेकिन घर में आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। और जो हमने केसर दूध भिगो के रखा था ना, उससे मैंने यहाँ पर डिज़ाइन बना दिया है ताकि इसका जो लुक है ना एकदम मार्केट की तरह आए। कोई देख करके नहीं बता पाएगा कि आपने घर में बना करके तैयार किया है। बहुत ही सिंपल तरीका है, बहुत ही बेसिक तरीके से मैंने बताया है और बनाया है। आप भी इसे घर में बनाइएगा और आप कब बनाइएगा ये मुझे बताइएगा। और अगर बनाते हैं ना तो कैसी लगती है आपको ये खाने में, अपने भाइयों को खिलाइएगा, बहनों को खिलाइएगा, मज़ा आ जाएगा आपको खा करके। अगर आप इसे ऐसे ही रखेंगे ना तो ये दो दिन तक आराम से चल जाएगी, लेकिन अगर आप इसे फ्रिज में रखेंगे ना तो आप इसे आठ दिन तक खा सकते हैं। और ये ऐसे ही नरम रहती है, ऐसा नहीं कि फ्रिज में रख देने से ये हार्ड हो जाती है, ऐसी एकदम सॉफ्ट नरम बनी रहती है। तो आप अभी इसे बना करके रख सकते हैं। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।